किसी को कभी नहीं बख्शा। ये मैंने आपके बयानों को जो पढ़ा। और 2014 में जब मोदी सरकार बनने के बाद आपने कहा था कि राम रहेंगे टाट में, भक्त रहेंगे ठाट से, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब ये मंदिर बन रहा है, 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगी, आपकी विशेष तैयारी क्या है?
हमारी विशेष तैयारी तो कुछ समझ ही नहीं आ रही, क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा कि कैसे कैसे उन क्षणों का दर्शन करेंगे। पूरा देश उसको अपनी आंखों से उस दृश्य को देखेगा।
जी,
तो मुझे तो लगता है कि आप मुझसे पूछ रहे हो तो मैं सोच रही हूँ वो एक शब्द है ना, अचंभित हूँ, विस्मित हूँ, आनंदित हूँ, आह्लादित हूँ, भीतर से मौन भी हूँ, कुछ मुखर होने को भी दिल चाहता है, कहना चाहती हूँ, कह नहीं पाती हूँ, पर कहे बिना रह भी नहीं पाती हूँ, ऐसा अनुभव हो रहा है।
लेकिन आप, मैं आपकी एक पुरानी बाइट निकाल के लाया हूँ, आपके पुराने एक बाइट मैंने निकाली है और वो उसको हम प्ले करते हैं। आ, Sadhvi Rithambara जी ने क्या कहा था, आइए आपको व्यूअर सुनाते हैं और फिर आपका रिएक्शन लेता हूं मैं उस पर।
अरे मलेच्छों को दुर्गा के बेटों ने ललकारा है, कहो गर्व से हम हिंदू हैं, हिंदुस्तान। और महाकाल बन करके अब हम दुश्मन से टकराएंगे। जहां बनी है मस्जिद, अपना मंदिर वहीं बनाएंगे। और काशी मथुरा वृंदावन ने एक साथ हुंकारा है, कहो गर्व से हम हिंदू हैं, हिंदुस्तान।
आपने कहा गर्व से कहो हिंदू हिंदुस्तान हमारा है, और साथ ही साथ जहां मस्जिद है वहीं मंदिर बनेगा, ये बात भी कही। अब ये मंदिर संपूर्ण हो गया है, बन गया है, तो आपको एक भावुक पल भी आता होगा कि वो वक्त था जब मंदिर की कोई बात नहीं सुनता था, अब सब लोग मंदिर जाना, सब कह रहे हैं कि हमें न्योता आना चाहिए।
अमिश, बहुत पीड़ा झेली है और प्रतीक्षा बहुत पीड़ा देती है। और अगर आप गली गली गांव गांव लोगों को घूम घूम के प्रेरणा देते हो कि आप आओ अयोध्या, आओ अयोध्या, और फिर वहाँ बलिदान होता है और उसके बाद मंदिर का कोई समाधान नहीं होता, तो कैसा अपराध बोध होता है। ऐसे अपराध बोध के पत्थरों के नीचे हम दबे रहे हैं। इतनी हताशा, इतना विषाद चित्त में कि ये सारे तप, ये सारे संकल्प, ये क्या अधूरे रह जाएंगे। तो बीबल होके राम जी से प्रार्थना करते थे, राम जी आप ही उद्धार कीजिए, भारत के अंदर कुछ इस तरह के वातावरण का निर्माण हो। अमीश, जब हम लखनऊ का वैभव देखते थे और फिर अयोध्या की श्रीहीनता देखते थे तो मन चित्त व्याकुल होता था। और मैं समझती हूँ कि हमारी, हमारे हृदय की उस करुण पुकार को प्रभु ने सुना और आज ये दिन।
जी एक।